ओम शंती, सत्रा अप्रल, सकार मोली, मीठे बच्चे, अब यह नातर पूरा होता है, तुम्हें वापस घर जाना है, इसलिए इस दुन्या से ममत्व मिटा दो, घर को और नए राज्य को याद करो, प्रश्न, दान का महत्व कब है, उस सरिटन किन बच्चों को प्राप्थ हो है, जब दान की होई चीज में ममत्व नहो, अगर दान किया, फिर याद आया, तो उसका फल रिठर्न में प्राप्थ नहीं हो सकता, दान होता ही है, दूसरे जन्म के लिए, इसलिए इस जन्म में तुम्हारे पास, जो कुछ है, उससे ममत्व मिटा दो, ट्रस्टिंग हो कर संभालो, यहां तुम जो इश्वरिय सेवा में लगाते हो, हॉस्पिटल वग कॉलिज खोलते हो, उससे अनेकों का कल्यार होता है, उसके रिठर्न में 21 जन्मों के लिए मिल जाता है, ओम शांती, बच्चों को अपना घर और अपनी रास्धानी याद है, यहां जो बैठते हो, तो बाहर के घर घात, धंदे धोरी, आदि के ख्यालात नहीं आने चाहिए, बस अपना घर ही याद आना है, अब इस पुरानी दुन्या से नई दुन्या में विटर्न है, यह पुरानी दुन्या तो खत्म हो जानी है, सब स्वाहा हो जाएगा आद में, जो कुछ इन आदी यह सब खत्म हो जाना है, यह ज्यान बाप ही रूहों को समझाते हैं, बच्छों अब वापिस अपने घर चलना है, ना तक पुरा होता है, यहां है ही पांच हजार वरश का चक्रा, दुन्या तो है ही, पर उनको चक्रे लगाने में पांच हजार वरश लगते हैं, जो वापिस चले जाएगी, यह पुरानी दुन्या ही खत्म हो जाएगी, बाबा, बहुत अच्छी तरह हर एक बात समझाते हैं, कोई-कोई मनहूस होते हैं, तो मुफत अपनी जाइदाद गवां बैठते हैं, बक्ती मार्ग में दान पुन्य तो करते हैं ना, कोई ने धर्मश साला बनाई, कोई में होस्पिटल बनाई, बुद्धी में समझते हैं, इंता फल दूसरे जन्म में मिलेगा, बिजर कोई आश, अनासक्त हो, कोई करे, ऐसा होता नहीं है, बहुत कहते हैं फल की चाहना हम नहीं रखते हैं, परंटु नहीं, फल अवश्य मिलता है, समझो पैसा है, उनसे धर्माओ दे दिया, तो बुद्धी में यहां रहेगा, हमको दूसरे जन्म में मिलेगा, अगर ममत्व गया, मेरी यहां चीज है, ऐसा समझा, तो फिर वहां नहीं मिलेगा, दान होता ही है दूसरे जन्म के लिए, जबकि दूसरे जन्म में मिलता है, तो फि इस जनम में ममत्व क्यों रखते, इसलिए त्रस्टी बनाते हैं, तो अपना ममत्व निकल जाए, कोई अच्छे सावकार के घर में जन्म लेते हैं, तो कहेंगे उसने अच्छे करम किये हैं, कोई राजा रानी के पांस जन्म लेते हैं, क्योंकि दान पुन्य किया है, जन्म की बात, अभी तो तुम यह पढ़ाई पढ़ते हो, जानते हो, इस पढ़ाई से हमको यह बनना है, तो देवी गुन भारन करना है, यहां दान जो करते हो, उनसे यह रूहानी युनिवरसिटी, होस्पिटल खोलते हैं, दान किया, तो फिर उनसे ममत्व मिटा देना च चाहिए, क्योंकि तुम जानते हो, हम भाविश्य 21 जन्म के लिए बाप से लेते हैं, यह बाप मकान आदे बनाते हैं, यह तो चैंपररी है, नई तो इतने सा बच्चे कहां रहेंगे, देते हैं सब शुबाबा को, धानी वहां है, वहां इनके द्वारा यह कराते हैं, शु पुद है ही दाता, उनका ममत्व किसमें होगा, अभी बाप श्रीमत देते हैं, कि मौत सामने खड़ा है, आगे तुम किसको देते थे, तो मौत की बात नहीं थी, अब बाबा आया है, तो पुरानी दुन्या ही खत्म होनी है, बाप कहते हैं, मैं आया ही हूँ, इस पतीत खत्म करने, इस रुद्र यग्य में सारी पुरानी दुन्या स्वाहा होनी है, जो कुछ अपना भविश्य बनाएंगे, तो नई दुन्या में मिलेगा, नहीं तो यहां ही सब कुछ खत्म हो जाएगा, कोई न कोई खा जाएगा, आजकल मनुष्य उधार पर भी देते हैं, बिनाश होगा, तो सब खत्म हो जाएगे, कोई किसको कुछ देगा नहीं, सब रह जाएगा, आज अच्छा है, कल देवाला निकाल देते, कोई को भी कुछ पैसा मिलने का नहीं है, कोई को दिया, वहां मर गया, फिर कौन बैच वित्म करते हैं, तो क्या करना चाहिए, भार इसमें किस जन्मों के कल्यान के लिए उसमें लगा देना चाहिए, तुम अपने लिए ही करते हो, जानते हो, श्रीमत पर हम उच पर पाते हैं, जिससे किस जन्मत सुख शान्ती मिलेगी, इसको कहा जाता है, अविनाशी बाबा की रूहानी होस्पिटल और युनिवरसिटी जिससे हेल्थ, वेल्थ और हैपिनेस मिलती है, कोई को हेल्थ है, वेल्थ नहीं, तो हैपिनेस रहे नहीं सकती, दोनों हैं, तो हैपि भी रहते हैं, बाब तुमको 21 जन्मों के लिए दोनों देते हैं, वो 21 जन्मों के लिए जमा करना है, बच्चों का काम है युक्ति रच बाप के आने से गरीब बच्चों की तक्दीर खुल जाती है। सतो प्रधान यहा है कल्यू तमू प्रधान तुम अभी पुरुशात कर रहे हो सतो प्रधान बनने का बाप तुम बच्चों को स्मृत दिलाते हैं तो तुम समझते हो बरोबर हम ही स्वरग्वासी थे फिर हमने 84 जन्म लिये है बाकी 84 लाख योनिया तो गपोड़ा है क्या इतना जन्म जानवर योनि में रहे या पिछाडी का मनुष्य का मरतबा है क्या अब वापस जाना है अब आप समझाते हैं मौत सामने खड़ा है 40-50 हजार वरश है नहीं मनुष्य तो बिलकुल घोर अंध्यारे में है इसलिए कहा जाता है पत्थर बुद्धी अभी तुम पत्थर बुद्धी से पारस बुद्धी बनते हो ये बाते कोई सन्या से आदी थोड़े ही बता सकते हैं अब तुमको बाप समर्थी दिलाते हैं कि वापस जाना है जितना हो सके अपना बैक बागे श्ट्रंसर कर देऊ बाबा ये सब लोग हम सत्योग में 21 जन्म लिए पा लेंगे यह बाबा भी तो दान पुन्य करते थे बहुत शुक था ये पारी लोग दो पैसा धर्माओ निकालते हैं बाबा एक अना निकालते थे कोई भी आये तो दर्वाजे से खाली न जाये अभी भगवान सम्म खाये है ये किसको पता नहीं है मनुष्य दान पुन्य करते करते मर जाएंगे फिर कहां मिलेदा पवित्र बनते नहीं बाप से प्रीत रहते नहीं बाप ने समझाया है यादव और कवरव की है विनाश काले विप्रीत बुद्धी पांडव की है विनाश काले प्रीत बुद्धी यूरोप वासी सब यादव है जो मुसल आदे निकालते रहते हैं शास्त्रों में तो क्या क्या बाते लिखती है देर शास्त्र बने हुए है जामा पलेन अनुसार इसमें प्रेणा अधिके बात नहीं प्रेणा माना विचार बाकि ऐसे थोड़े बाप प्रेणा से पढ़ाते हैं बाप समझाते हैं यहाँ भी एक यपारी था अच्छा नाम था सभी इचत देते थे बाप ने प्रवेश किया और इसमें गाली खाना बाबा को जानते नहीं ना उनको गाली दे सकते हैं गाली यहाँ खाते हैं कृष्णा ने कहा न मैं नहीं माखन खायो यहाँ भी कहते हैं काम तो सब कुछ बाबा का है मैं कुछ नहीं करता हूँ जादुगर वहाँ है मैं थोड़े ही हूँ मुफत में इनको गाली दे देते हैं हमने कोई को भगाया क्या किसको भी नहीं कहा कि तुम भाग कराओ हम तो वहां थे यह आपे ही भागाए मुफद में दोश डाल दिया है कितनी गाली खाई क्या क्या बाते शास्त्र में लिख दी है बात समझाते हैं कि फिर भी होगा यहां है सारे ज्यान की बात कोई यहां थोड़ी कर सकता है सो भी ब्रिटीश गवर्मेंट के राज्य में कोई के पास इतनी कन्याएं माताएं बैच जाए कोई कुछ करना सके कोई के संबंदी आते थे तो एक्दम भगा देते थे बाबा तो कहते थे बल इनको समझा कर ले जाओ मैं कोई मना थोड़ी करता ह पर अंतो किसकी हिन्मत नहीं होती थी बाब की टाकाव थी ना नथिंग न्यू ये फिर भी सब होगा गाली भी खानी पड़े द्रौपदी की भी बात है ये सब द्रौपदियां और दुसाशन है एक की बात नहीं थी शास्त्रों में ये गपोड़े किसमें लिखे बात कहत हैं यह भी ड्रामा में पाठ है आत्मा का ज्यान ही कोई में नहीं है बिलकुल ये देह अभिमानी बन पड़े हैं देही अभिमानी बनने में महनत है रावन ने बिलकुल ही उल्टा बना दिया है अब आप सुल्टा बनाते हैं देही अभिमानी बनने से स्वतह स्मृति रहत है कि हम आत्मा है यह देहें बाजा हैं बजाने लिए यह स्मृति भी रहती तो देवी गुंदी आते जाते हैं तुम किसको दुख भी नहीं दे सकते भारत में ही इलक्षमी नरायंक का राज्य था पांच हजार वर्ष की बात है अगर कोई लाखो वर्ष कहते हैं तो गोर अंध्यारे में है ब्रामा अनुसार जब समय पूरा हुआ है तब बाप फिर से आया है अब बाप कहते हैं हमारी श्रीमत पर चलो मौत सामने खड़ा है फिर अंदर के जो कुछ आशा है वहां रहे जा मरना तो है जरूर यहाँ वही महाभारत लडाई है जितना अपना कल्यां कर सको उतना अच्छा है नहीं तो तुम हाथ खाली जाएंगे सारी दुनिया हाथ खाली जानी है सिर्फ तुम बच्चे भरतो हाथ अस्था धन्वान हो जाते हो इसमें समझने की बड़ी विशाल ब है एक की एक्ट ना मिले दूसरे से सबके फीचर्ज अपने अपने है कितने सारे फीचर्ज है यह सब ड्रामा में नोन है वंडर्फुल बाते हैं न अब आप कहते हैं अपने को आत्मा समझो हम आत्मा 84 का चक्र लगाती है हम आत्मा इस ट्रामा में एक्टर है इनसे हम निक नहीं सकते मोख्ष पा नहीं सकते फिर ठ्राई करना भी फाल्तु है बाप कहते हैं ड्रामा से कोई निकल जाए दूसरा कोई एंड हो जाए यहां हो नहीं सकता इतना सारा ग्यान सबके बुद्धि में रहे नहीं सकता सारा दिन ऐसे ग्यान में रमन करना है एक घड़ी आदे गड़ी यह याद करो फिर उनको बढ़ाते जाओ आट घंचा बल स्थुल सर्विस करो आराम भी करो इस रूहानी गवर्मेंट की सर्विस में भी ताइं दो तुम अपनी ही सर्विस करते हो यहां है मुक्ष बात याद का अपना पूरा चार रखो ज्यान तो सहज है जैसे बाप की बुद्धी में है कि मैं मनिश्य स्रिफ्टी का बीज रूप हो इनके आदी मध्य अंट को जानता हूं हम भी बाबा के बच्चे हैं बाबा ने यह समझाया है कैसे यह चक्र फिरता है उस कमाई के लिए भी तु अच्छा ग्राहक मिल जाता है तो राज को कभी उबासी नहीं आती है उबासी दी तो समझा जाता है कि यह ठका हुआ है बुद्धी कहां बार भटकती होगी सेंटर पर भी बड़ा खबरदा रहना है जो बच्चे दूसरों का चिंतन नहीं करते हैं अपनी पढ़ाई में ही मस्त रहते हैं उनकी 29 सदा होती रहती है तुम्हें दूसरों का चिंतन कर अपना पद ग्रस्ट नहीं करना है here no evil see no evil कोई अच्छा नहीं बोलता है तो एक कान से सुन दूसरे से निकाल दो हमेशा अपने को देखना चाहिए न के दूसरों को अपनी पढ़ाई नहीं चाहिए बहुत ऐसे रूट पढ़ते हैं आना बंद कर देते हैं फिर आ जाते हैं नहीं आएंगे तो जाएंगे कहां स्कूल तो एक ही है अपने पैर पर कुलहाड़ा नहीं लगाना है तुम अपनी पढ़ाई में मस्त रहो बहुत खुशी में रहो भगवान पढ़ाते हैं बाकी क्या चाहिए, भगवान हमारा बाप तीचर सत्गुरु है, उनसे ही बुद्धी का योग लगाया जाता है, वह है सारी दुन्या का नंबर वन माशुक, जो तुमको नंबर वन विश्व का मालिक बनाते हैं, बाप कहते हैं, तुम्हारी अत्मा बहुत पतीत है, उड नह नहीं सकती, पंक कते हुए है, रावन ने सभी आत्माओं के पंक काट दिये है, शिवामा कहते हैं, मेरे बेगर कोई पावन बना नहीं सकता, सब एक्कर्स यहां है, व्रद्धे को पाते रते हैं, वापस कोई जाते नहीं, अच्छा, मीठे मीठे सिकिलदे बच्चो प्रती मात पीता बाप दादा का याद प्यार और गुद मॉनिंग, रूहानी बाप के रूहानी बच्चो को नमस्ते, रूहानी बच्चो की रूहानी बाबा को याद प्यार गुद मॉनिंग और नमस्ते, धारना के लिए मुख्य सार, पहली पॉइंट, स्वयम के चिंतन और पढ बढ़ाई में मस्त रहना है। दूसरों को नहीं देखना है। अगर कोई अच्छा नहीं बोलता है तो एक कान से सुन, दूसरे से निकाल देना है। रूट करके पढ़ाई नहीं छोडनी है। दूसरी पॉइंट, जीटे जी सब कुछ दान करके अपना ममत्व मिचा देना है, पूरा विलकर, प्रस्टी बन, हलका रहना है, देही अभिमामी बन, सर्व देवी गुण धारन करने है। वर्दान, बाप और सेवा की स्मरती से एकरस्टी का अनुभव करने वाले सर्व अकर्शन मुक्त भव, जिस्तार, जैसे सर्वंट को सदा सेवा और माक सर ल्याद रहता है, ऐसे वर्ल्ड सर्वंट सच्चे सेवाधारी बच्चों को भी बाप और सेवा के सिवाई कुछ भी याद नहीं रहता, इससे ही एकरस्टिती में रहने का अनुभव होता है, उन्हें एक बाप के रस के सिवाई सब रस नीरस लगते हैं, एक बाप के रस का अनुभव होने के कारण कहां भी आकर्शन नहीं जा सकती, या एकरस्टिती का तीवर पुरुशार थी, सर्व तनों से मुक्त बना देता है यही स्रेस्ट मंजिल है स्लोगन नाजब परिस्थितियों के पेपर में पास होना है तो अपनी मेचर को शुक्ति शाली बनाओ ओम शांती